आज मैं आपको बताऊंगा कैसे टूटीट नमबर के स्कॉयर आप आसानी से निकाल सकते हैं उधारन के लिए हम लोग 22 को लेते हैं तो 22 के स्कॉयर निकालना है तो इसके लिए सबसे पहला step यह होगा कि आपको nearest 10th place का नमबर पता करना है नेरेस्ट जो संख्या है जैसे नेरेस्ट इसका 20 है तो 20 है इसके 22 के पास है तो 20 से 2 ज्यादा है तो आप क्या करिए एक तरफ 20 लिख लिजिए और चुकि 22 ज्यादा है तो 22 में 2 एट करी थे 24 इससे आपको multiply करना है वासा नहीं होगा तो सबसे पहले क्या करना है 22 जा मतब 22 जा तरफ जब 40 और एक जिरो लगा दिया तो 400 हो जाएगा क्योंकि 2020 ट्स 400 एन 4 इंट्य 20 मतब 20 को 80 तो 480 हो गया और चुकि 2 का स्क्वाइर 4 होता है 2 ज्यादा था तो 4 उसको एट कर दी तो आप कांसर आजाएगा 486 एक और उद्धरन के तवारे इसको समझते हैं मालिजे आपने किसी नमर 38 को लिया अब चुकि 38 40 के नियर है तो हम लोग 40 इसको बेस ले लेंगे तो 48 से 2 लेस है तो 38 में 2 less करें 36 हो जाएगा और 46 को multiply कर दीजिए तो 4 into 3 120 और एक 0 लगा देंगे तो 1200 हो जाएगा और इसके बाद है आपका 46 चाजो को 24 या 240 हो जाएगा और एक और step है आपका चुकि 2 less था तो 2 का square is 4 सबको add कर दीजिए you will get 144 यह आपका square आ जाएगा सेम इसी प्रकार अगर आप किसी और एक और नमर को हम लोग लेते हैं तो इसके लिए हम लोग एक नमर लिया 77 तो 77 यह नियर है 80 के और चुकि 77 इसको यह निकालना है तो 77 3 less है तो 77 में 3 less कर दिए तो you will get 74 और 80 से multiply कर दीजिए तो 87 जा आठसते 56 500 5600 हो जाएगा और 84 जा सब्सक्राइब कर दीजिए 9295 आपके आंसर आ जागे बस इतना ही आसान है थैंक यू सो मच और वीडियो के लिए कि आप इस न्यू चैनल को सब्सक्राइब करने और जो भी इसक्राइब करने हैं और जो भी इसक्राइब से 10-20 बिट्वीन 10-20 या 40-60 और 90-100 उसके लिए म थैंक यू सो मच